हेलो दोस्तों, ये है दीपिका का घर। सब यहाँ सो रहे हैं और अचानक वहाँ पे उसकी मम्मा उठ जाती है। सुबह हो गई। बहुत अच्छी नींद आई कल रात को। दोस्तों, सुबह की एक्सरसाइज करना तो सबसे अच्छा होता है, तो चलो हम सब मिलकर एक्सरसाइज करते हैं। दीपिका उठाते हैं चल के, सुबह हो गई है। दीपिका बेटा उठो, सुबह हो गई है। उठो बेटा, आज हम सब चिड़ियाघर जा रहे हैं। गुड मॉर्निंग मम्मा। गुड मॉर्निंग बेटा, कैसी नींद आई आपको? बहुत अच्छी। बेटा जल्दी से तैयार हो जाओ, आज हम चिड़ियाघर जा रहे हैं। ओके मम्मा। मम्मा पापा कहाँ हैं? वो चिड़ियाघर की टिकटें लेने गए हैं। आपके पापा जल्दी ही चिड़ियाघर की टिकटें लेकर आते होंगे। ओके मम्मा। बट मम्मा मुझे बहुत भूख लगी है। बेटा हम रास्ते में से ज्वाला के छोले भटूरे खाएंगे। हाँ सच में? ये चलो अब जाओ और जल्दी से तैयार हो जाओ। ये कह के वो तैयार होने चली जाती है। वाह, आज हम ज्वाली के छोले भटूरे खाएंगे और उसके बाद चिड़ियाघर देखने जाएंगे। आज का दिन तो बहुत मज़ा आएगा। ये ओ मैं जल्दी से तैयार होके आती हूँ। और दीपिका तैयार होने चली जाती है। तैयार होके वो खाट पर बैठ के मम्मा पापा का इंतज़ार करती है। दीपिका बेटा आप यहाँ बैठे हो? हाँ आप भी इसे ट्राई कीजिए, ये बहुत ही कंफर्टेबल है। सच में बेटा ये बहुत कंफर्टेबल है, मुझे लगता है ये आपको पसंद आ गया है। यस मम्मा, ये सच में कंफर्टेबल है। नाइस। चलो बेटा बाहर चलते हैं, पापा आपके आने वाले ही होंगे। मम्मा हम यहीं पर बैठ के इंतज़ार करते हैं, पापा हॉर्न कर देंगे। ओ ठीक है, तो चलो मैं भी आपके साथ इस खाट पर बैठती हूँ और आपके पापा के आने का इंतज़ार करते हैं। सच में दीपिका बेटा ये तो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। हे, मैंने बोला था ना मामा ये बहुत कंफर्टेबल है। और तभी दीपिका के पापा बाहर आ जाते हैं। चलो बेटा आपके पापा आ गए। ए मम्मा चलो। अरे आप अकेले हो, दीपिका कहाँ पर है? पापा मैं यहाँ हूँ। ये चलो चलें। Good morning sir, good morning ma'am, Jwali में आपका स्वागत है। Good morning dear. Sir आप क्या खाना पसंद करेंगे, समोसे या भटूरे? दीपिका बेटा आप क्या खाओगे? पापा मैं एक समोसा और एक भटूरा खाऊंगी और उसके साथ मैं एक लस्सी भी पीऊंगी। आप हमें दो भटूरे और थोड़े समोसे दे दीजिए, साथ में तीन गिलास लस्सी। ठीक है सर, इसके अलावा और कुछ? नहीं नहीं बस यही। कितने पैसे हुए? सर आपके साढ़े तीन सौ रुपये हो गए। ओके ठीक है, साढ़े तीन सौ। ये लीजिए आपके पैसे। ओह thank you ma'am. आप पाँच मिनट वेट कीजिए, मैं आपका ऑर्डर अभी लेके आती हूँ।
लीजिए आपका पैकेज मैम। क्या आपने सारा सामान चेक कर लिया, सब पूरा है? यस मैम, मैंने खुद से चेक किया है, आपका सारा सामान पूरा है। ओह thank you so much. ये मैं आपका बकाया दे दूं? वो आप रख लीजिए। Thank you so much, bye bye. और कुछ ही देर में वो सब ज़ू पहुंच जाते हैं। हे माई एंजल, हम ज़ू पहुंच गए। ओ मगर दीपिका तो बैठी बैठी सो गई। बताओ क्या करना है, ज़ू चलें या वापस घर की तरफ गाड़ी मोड़ूं? नहीं नहीं, वो तो बहुत ही एक्साइटेड थी ज़ू आने के लिए, मैं अभी उसे उठाती हूँ। दीपिका बेटा उठ जाओ, बेटा हम ज़ू पहुँच गए हैं, उठ जाओ। ये ठीक है बेटा, गाड़ी से उतरो। बाद दीपिका और उसकी फैमिली ज़ू देखती है और वापस जाने की तैयारी करती है। आपको हमारी स्टोरी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।